स्टूडेंट्स असी आज एक्सराइज करांगे 2.10 ठीक है ऐसे बच्छे साम दित्ता है सॉल्व दा पोलेंग रिठों सी सामेंग जाएल कित्तों स्टार्ट करना बिलकुर स्टार्टिंग थो अदना स्ट्व नहीं कर सकते इस तरह के पॉर्मूला वा जिमेंग देखो बोर्ड मास दिपता आया फॉर्मूला बी तो ब्रेकट ओ खाली डी डी डिवाइड एम मल्टिप्लाई एड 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 एस तो सब्ट्रेक्शन आँ दो जी जाहां जी नहीं लेनी हैं क्योंकि सामनों एदे बारे हजे नहीं है कि साम जी डिवाइड तो स्टार्ट करांगे ठी करांगे एंड लास्ट जाके सब्ट्रैक्शन करांगे ठीक है यह थे होना आपा सम नंबर सीख से जड़ा हो एड करया है सौल कि मैं करांगे देखो जिमें सानु स्टार्टिंग देविच दिता होया वा डिवाइड असी एना दोना जड़ा नंबर्स ने इना डिवाइड कर एटीन अंदर रख लिए शिक्सनल डिवाइड कीता साथे कुल आ गया एटीन किने नंबर थे थी नंबर थे असी एथे एना दोनों नंबर्स दी स्पेस थे होन एथे थी लिखांगे क्योंकि एदा आंसर जड़ा यागा वाव थी यावा बाक्की नंबर सेम लिख ले ठीक अगले स्टाप बिच की करना एड एनना दोना नों आड करांगे जदो जिनना दे नंबर्स दे बिचकार एड़ा साथे कोड़ एटी आ गया एंड लास्ट दे जाके सब्ट्रेक्शन कारनी है ठीक है सब्ट्रेक्शन वाड़ा नंबर थे लिखे एना दोना नों माइनस कर साथे कोड़ 62 आंसर आ गया एस तरह सारे साम असी एसे तरह करना है सानू साइन चाहा जित्थे भी मर्जी आ जिमें आवर साम बेच्छा नों डिवाइड सेंट्र बिच आ रहे है असी इत्थे पहलना डिवाइड ही करना जेड़े दो नंबर्स दे बिचकार डिवाइड द करें राफ विच करके देख सकते हैं 27 आ गया माइनस 25 आ जेगा फिर अगला स्टब किया एड करना एन दोननों सी एड करें 45 आ गया एन माइनस 25 आ गया फिर एनननों सी माइनस करके आंसर रिकूल कि ना जेगा 20